नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Haryana police का जो आपका पता है कि दो रिजल्ट यहां पे आपके पेंडिंग है। जो मेन आपकी भर्ती है यहाँ पे FEMALE CONSTABLE और आपका male constable। Durga शक्ति वाला तो उसके अंदर है ही नहीं, कोर्ट वगैरह का उसमें तो कोई है ही नहीं। तो दो रिजल्ट ये आपके कोर्ट के डिसीजन के ऊपर डिपेंड करते हैं। काफ़ी लंबा समय हो गया है, FEMALE CONSTABLE का तो फाइनल रिजल्ट आए हुए काफ़ी दिन हो गए। तो 23 मार्च की आज हियरिंग थी कोर्ट के अंदर, और जितने भी कैंडिडेट थे जिनका यहाँ पे पीएमटी वगैरह सब कुछ यहाँ पे हो गया है, तो उन सभी की निगाहें इस आज के डिसीजन के ऊपर थी कि कोर्ट क्या डिसीजन लेगा। उनको आज एक कंफर्म था कि कोर्ट के अंदर ये मामला आज निपटा दिया जाएगा और उसके बाद में FEMALE CONSTABLE का रिजल्ट इसी महीने और male constable का रिजल्ट अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आ जाएगा। लेकिन आपको भी पता है जो हम चाहते हैं वो ऐसा नहीं होता है। तो जो चेयरमैन साहब बता रहे थे कि हम 15 अप्रैल तक ये रिजल्ट निकाल देंगे, वो बस कोरी हवाबाजी के लिए बोल रहे थे। उनकी बातों में ना कोई दम था, कुछ भी नहीं है। जैसा पहले भी पता है कि HSC के चेयरमैन के द्वारा जितने भी इंटरव्यू दिए जाते थे उनमें सभी बातें झूठ निकलती थी। कोई भी टाइम के ऊपर जो चीज़ वो बताते थे वो आज तक नहीं हुई है। जैसे स्टाफ नर्स के जितने भी मेडिकल के थे वो वो जनवरी से बता रहे थे कि जनवरी है हम निकाल देंगे रिजल्ट, और जनवरी का मार्च पूरे होने को अब तक भी बहुत से रिजल्ट जो आपके स्टाफ नर्स के एक दो रिजल्ट जो है पेंडिंग हैं। तो 23 मार्च की आज सुनवाई में आपको बता देता हूं कि क्या हुआ। जो वकील साहब हैं वो खुद बता रहे हैं कि आज में क्या आज का डिसीजन रहा। और आपको मैं पहले बता देता हूं कि कोर्ट में आज जो है मामला पूरा नहीं निपटा दिया गया है। जो कोर्ट ने है जो नेक्स्ट तारीख आपको दे दी है 19 अप्रैल, यानी कि 19 अप्रैल से पहले आपका कोई भी रिजल्ट यहाँ पे, चाहे FEMALE CONSTABLE का हो या male constable का, दोनों में से कोई भी रिजल्ट यहाँ पे नहीं आएगा। और ये रिजल्ट कोर्ट ने नहीं दी है, ये HSC ने समय मांगा है कि हमें समय दिया जाए ताकि हम इसका जवाब जो है दे सकें। ठीक है, तो चलिए मैं आपको रिकॉर्डिंग सुना देता हूँ कि वकील साहब क्या बता रहे हैं और क्या आज का यहाँ पे डिसीजन हुआ है।
कोर्ट में सरकार ने स्टेटमेंट दी है कि हमने जवाब तैयार कर लिया है इन मामलों में और हमको कोर्ट की परमिशन चाहिए इस मामले में आगे बढ़ने के लिए।
हम्म।
तो अगली तारीख से पहले हम जवाब को कोर्ट में ले आएंगे और 19 अप्रैल को इस मैटर को कंक्लूड कर देंगे फाइनली।
अच्छा।
हाँ, ठीक है जी।
तो इसका मतलब रिजल्ट भी फिर उन्नीस तक पेंडिंग रहेगा।
तो अगली तारीख उन्नीस अप्रैल। बिल्कुल जी निकला वो तो आना ही नहीं ना।
अच्छा।
रिजल्ट तो आना ही नहीं।
जी जी।
रिजल्ट नहीं आना बोल गई ना कि कोर्ट में सरकार।
ठीक है।
सरकार ने ये कहा है कोर्ट के अंदर कि भाई हमको इस मामले में आगे बढ़ने के लिए रिजल्ट निकालने के लिए कोर्ट की एडजुडिकेशन यानी कि जुडिशियल ऑर्डर की जरूरत है।
जी जी।
मतलब कि कोर्ट से पूछे बिना ये कुछ भी नहीं करेंगे हम HSSC वाले।
जी सर। जी सर।
समझ गए बात को?
जी।
तो ये कह रहे थे कि रिप्लाई तैयार है वेट होकर के जा चुकी है, यानी कि एडवोकेट जनरल ऑफिस से ओके होकर के वापस कमीशन जा चुकी है। अब कमीशन से साइन होके कोर्ट में फाइल होगी सर।
जी सर।
हाँ ठीक है, तो हम कर देंगे और करने के बाद में उन्नीस अप्रैल को हम इस केस को खत्म करवा देंगे।
ठीक है सर।
ये कहा है सरकार ने, ठीक है।
चलो कोई ठीक है।
आइए।
तो आपने सुन लिया वकील साहब ने क्या कहा है कि एचएससी ने समय मांगा है, क्योंकि एचएससी अब जल्दबाजी यहाँ पे नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर वो जल्दबाजी करेगा, उटपटांग कुछ भी जवाब देगा यहाँ पे, तो कोर्ट इस भर्ती के ऊपर जो खतरे के बादल है वो मंडरा सकते हैं। यानी कि कोर्ट ये भी बोल सकता है इस भर्ती को कैंसिल किया जाए या नए सिरे से रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट यहाँ पे रिवाइज किया जाए। तो इस प्रकार से जो एचएससी है जल्दबाजी में कोई भी फैसला यहाँ पे नहीं ले रहा है, तो इसलिए उसने तारीख मांगी है। और एचएससी को भी पता है कि अगर हम पहले रिजल्ट निकालते हैं या कोई भी और निकालते हैं तो वही कोर्ट का मसला रहेगा। तो इस प्रकार से वकील साहब भी ये कह रहे हैं कि एचएससी ने माना है कि जो भी हम आगे की प्रक्रिया बढ़ाएंगे वो कोर्ट के आदेश के बाद ही बढ़ाएंगे, यानी कि पहले जो भी उन्होंने फॉर्मूला लगाया है या जो नया फॉर्मूला वो बता रहे हैं कि हमने जो नया फॉर्मूला किस प्रकार से हम रिजल्ट को रिवाइज करेंगे, जो आगे भर्तियों में जो मेल कांस्टेबल वाले में किस बेस के ऊपर हम इसका फाइनल रिजल्ट निकालेंगे, तो वो पूरा का पूरा पहले आपकी हाई कोर्ट में दिखा जाएगा, वहाँ पे अप्रूवल हो जाएगी और उसके बाद में उसके ऊपर रिजल्ट निकाला जाएगा। फिर वो चाहे फॉर्मूला गलत हो या किसी प्रकार से भी हो, फिर आप उसको चैलेंज यहाँ पे नहीं कर सकते, क्योंकि फिर वो कोर्ट ने वो फॉर्मूला जो है अप्रूव कर दिया है। तो यानी कि जो जितने भी बेरोज़गार कैंडिडेट थे जिनके मन में आस थी, इतने लंबा समय हो गया है भर्तियों को, तो उनका ये था कि रिज़ल्ट अब जल्द ही आने वाला है, क्योंकि ये फरवरी के अंदर कोर्ट की हेयरिंग थी, फरवरी में जो है डेट दे दी गई थी मार्च की, और तब से हम वेट कर रहे थे कि मार्च आ जाएगा, तेईस मार्च को हियरिंग है, उसके बाद में रिज़ल्ट आ जाएगा, लेकिन अब भी कुछ नहीं हुआ, हमारे सपनों पर पानी फेर दिया गया है एचएससी के द्वारा। तो अब भी क्या पता उन्नीस अप्रैल को क्या रहता है क्या नहीं रहता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। और मैं फिर बता देता हूं कि अगर आपको कुछ भी अपडेट यहां पे चाहिए तो मेरे हिसाब से आपको इकट्ठा होकर एक बार एचएससी दफ्तर वहां पे जाना ज़रूर जाना चाहिए, ताकि चेयरमैन साहब से बात की जाए कि आप इसका रिजल्ट इसको क्यों नहीं निकाल रहे हैं, आपने समय क्यों मांगा है, जबकि आप पहले इंटरव्यू में ये बोल रहे थे कि हम दस पंद्रह अप्रैल से पहले जितने भी रिजल्ट है वो सभी निकाल देंगे, तो आपने किस बेस के ऊपर बोला?
अगर आपका फॉर्मूला तैयार नहीं है, आपकी फ़ाइल तैयार नहीं है, आपका जवाब तैयार नहीं था, आपको इतना समय हो गया, आपको ये पता था कि तेईस मार्च की आप हियरिंग, तो आपने समय यहाँ पे क्यों लिया, तो वही आपका जवाब दे सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों।